आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे कि कल के मार्केट का क्या आउटलुक है और आने वाले समय में मार्केट के ट्रेंड कहाँ दिख सकते हैं। और आप सभी लोगों को Traders Dream के इस मार्केट एनालिसिस में स्वागत है और I hope कि आप सभी लोग इस चैनल को एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ सबसे पहले आप देखेंगे कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर एक हेवली डाउन ट्रेंड दिखा और ये डाउन ट्रेंड पिछले थ्री डेज से दिख रहा है, जिसके कारण दो बड़े रहे हैं। पहला कोरोना का एक फियर चाइना से आया था और दूसरा अमेरिका में रिसेशन को लेकर के न्यूज़ ट्रेंड हुआ। और इस समय देखेंगे कि 50 ईयर यानी 50 साल के अनएम्प्लॉयमेंट के लोएस्ट रेट पे अमेरिका आते खड़ा दिख रहा है। यहाँ अगर मैं दिखाऊं तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जिस प्रकार से नैस्डैक और डाउजोन में एक शार्प रैली दिखी, तो बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि यहाँ से बॉटम आउट निफ्टी और बैंक निफ्टी में हो चुका है, डबल बॉटम, और यहाँ से ट्रेंड कंटिन्यू 19,000 का दिखेगा। और बहुत सारे लोगों का मानना यह है कि निफ्टी 15-16,000 के आसपास आएगा। आपका भी इस दोनों में से व्यू कुछ ऐसा ही होगा, लेकिन मैं ये मानता हूं कि प्री बजट जो भी करेक्शन दिखने थे वो लगभग हो चुके हैं और यहां से आपको एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड दिखेगा। इसके साथ ही यहां अगर किसी इंडाइसिस को देखें जो शॉर्ट टर्म में रडार पे लेना चाहिए तो वो एक एफएमसीजी दिखता है। इसके अलावा ड्यूरेबल के सेगमेंट से भी ले सकते हैं और दूसरा ऑटो। मेरा मानना है कि ऑटो और एफएमसीजी के स्टॉक पे नज़र बनाएंगे, जहां आईटीसी है, उसके साथ ही देखें तो डाबर है, ऑटो में एमएनएम है और इसके साथ ही आइचर मोटर्स है। ये चार स्टॉक शॉर्ट टर्म में प्रॉफिटेबल हो सकता है। यहाँ बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखें तो आप पाएंगे कि पीसीआर 0.5 के आसपास का यानी ओवरसोल्ड है। एक बार ये 0.89 के आसपास ले सकता है, जहां से बैंक निफ्टी में 500 टू 800 पॉइंट्स तक के अप ट्रेंड आपको दिख सकता है। कॉल की राइटिंग देखेंगे तो 45 मिलियन के आसपास का है। एक बार इसको एरोप्लेन मोड में देंगे कि कॉल ना आ जाए। तो यहाँ देखेंगे तो जो कॉल की राइटिंग है 45 मिलियन और पुट की राइटिंग 23 मिलियन, तो बहुत ज़्यादा हेवली नहीं कहेंगे। 42,000 is a major support और 42,500 is a major resistance as of now. जिस प्रकार से एक वन साइडेड डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ देखेंगे तो 41,900 के आसपास एक मेजर सपोर्ट लिया, यहाँ से रिकवरी लिया। तो कल के लिए अगर मार्केट 42,250 के आसपास के लेवल को ब्रेकआउट करता है या एज पर टेक्निकल एनालिसिस तो आपको ओपनिंग 42,600 के आसपास का ही दिखेगा। यहाँ अगर 600 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है, चूंकि ये अगेन एक रेजिस्टेंस जोन है, तो 42,600 के लेवल को रिस्पेक्ट करता है तो अगेन आपको 43,000 तक के लेवल दिखेंगे। लेकिन वेट करेंगे 3 मिनट के दो ग्रीन कैंडल बनने का, चूंकि ये एक रेजिस्टेंस जोन है, इसको सस्टेन करता है तो ऊपर ट्रेंड दिखेगा, नहीं तो एक शार्प थोड़ा बहुत करेक्शन दिखेगा, जो मेरा मानना है कि बाय ऑन डिप्स ही रहने वाला है। यहाँ से एक आपको 43,000 तक का रैली, यहाँ से 43,000 तक का एक अपसाइड रैली दिखेगा, यहाँ से अगेन थोड़ा बहुत करेक्शन दिख सकता है। यहाँ निफ्टी में देखिए तो 18,000 एक मेजर रेजिस्टेंस है और पीसीआर देखेंगे तो 0.6 के आसपास का है और कॉल पुट रेशियो भी देखेंगे तो ठीक ठाक ही दिख रहा है। यहाँ मैं आपको अगर दिखाऊं तो एक चैनल के through lower low lower high के ट्रेंड को फॉलो किया, लेकिन जिस प्रकार से ये रिवर्सल 17,780 का दिखा है, व्यू काफ़ी बुलिश और एक्सपेक्टेशन है कि 18,000 तक के अगेन एक बार लेवल दिख सकता है। कल की जो क्लोजिंग, कल की जो ओपनिंग है वो आपको सेवन नाइन हंड्रेड के ऊपर दिखेगा, नाइन फोर्टी के आसपास का। फिर भी बाय ऑन डिप्स को लॉन्ग करके एटीन थाउजेंड ट्वेंटी फिफ्टी तक के लेवल दिखेंगे और शॉर्ट तब तक नहीं करेंगे जब तक seventeen thousand, nine, seventeen thousand nine forty के नीचे जब तक नहीं जाएगा तब तक पुट लेने से बचेंगे। कल बाय ऑन डिप्स का एक स्ट्रेटेजी दिख सकता है। यहाँ देखेंगे एफ I D I के डाटा को भी थोड़ा नज़र देंगे तो एफ आई कंटिन्यूस कैश में सेलिंग दिख रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हेवली सेलिंग दिखा, लेकिन फ्यूचर में देखेंगे तो फ्लैट दिख रहा है। कॉल पुट में भी देखेंगे तो थोड़ा बहुत अनवाइंडिंग दिख सकता है और कल मार्केट में एक रैली दिख सकती है और शॉर्ट टर्म व्यू भी मेरा पॉजिटिव है।